Transmission. दोस्तों, जब भी आज के समय में आप गाड़ी लेने के लिए जा रहे हैं, cars की बात कर रहा हूँ, जब भी आप कार लेने के लिए जाते हैं, पाँच लाख की अगर आपका बजट है, बीस लाख का है, पच्चीस लाख का है, हर एक प्राइस सेगमेंट में आपको कंपनी ज़रूर बताएगी कि यार सर आप Automatic transmission car ले सकते हैं। सो, यही आज का टॉपिक होगा, क्योंकि आपने आमतौर पर देखा होगा जब आज से पाँच से छः साल पहले, दस साल पहले की बात करें तो उस समय जब भी आप गाड़ी लेने जाते थे Manual transmission ही एक चीज़ होती थी जो अवेलेबल हुआ करता था मार्केट में। बट जैसे जैसे मार्केट आगे बढ़ा है सभी गाड़ियों में ऑलमोस्ट Automatic transmission आने लगे हैं। ऑप्शन अवेलेबल होते हैं कि या तो Manual ले लीजिए या ऑटोमेटिक ले लीजिए। सो, हाँ, आपका थोड़ा सा दिमाग चला जाता है यार चलिए Automatic transmission ले लेते हैं, बट कौन सा ऑटोमेटिक? क्योंकि आपको सही सही बता दूं तो यहाँ पर तीन से चार टाइप्स होते हैं दोस्तों ऑटोमेटिक में। IMT होता है, CVT होता है, AMT होता है, DCT होता है, ऐसे बहुत सारे अलग अलग आपको IVT हो जाता है। तो ऐसे अलग अलग नाम के ट्रांसमिशंस मिल रहे हैं। अब ये transmission किस प्रकार से काम करते हैं ये जानना ज़रूरी होता है। आपका पर्पस क्या है और उस पर्पस को कौन सा transmission आपके लिए पूरा करके देगा, ये ज़रूरी बात हो जाती है। सो, आज का टॉपिक Transmission Manual कैसे काम करता है, ऑटोमेटिक कैसे काम करता है, सारी चीज़ें बताऊंगा। स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में जिसका नाम है Sahi Gaadi। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दीजिएगा, ऐसे बहुत सारे वीडियोस इन्फॉर्मेशनल आपको मिल जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप कार कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर जाइए, वहां पर आपको बहुत सारी कारों के एक दूसरे से कंपैरिजन हमने कर रखे हैं, बहुत अच्छी गाइडेंस आपको वहां से भी मिल जाएगी। तो दोस्तों, जैसा कि मैं कह रहा था transmission, देखिए बेसिक नॉलेज देखें तो सबसे पहली बात, एक Manual transmission होता है और एक होता है Automatic transmission. अब आम तौर पर जब भी आप देखते हैं Manual transmission तो क्या होगा कि आपकी गाड़ी में, ज़्यादा टेक्निकली हम नहीं जाएंगे, सिर्फ बाहर देखेंगे, गाड़ी के अंदर आप बैठे हुए हैं, एक क्लच पेडल आपको दिया हुआ है। क्लच पेडल सिर्फ उसका यूज़ ये है कि आपकी गाड़ी के गियर्स को अपने इंजन से इंगेज और डिसंगेज करना है। क्यों? क्योंकि आप गियर शिफ्ट जब करेंगे उस समय पर transmission जो है यही काम करेगा। जब भी आप गियर शिफ्ट कर रहे हैं तो क्लच क्या चीज़ करेगा, वो आपके इंजन से transmission को अलग कर देगा ताकि आप गियर शिफ्ट आराम से कर पाएंगे। क्योंकि वहां पर रोटेशन अगर इंजन का जो हो रहा है वो गियर में भी हो रहा है, तब वहां गियर शिफ्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो एक क्लच पेडल दिया हुआ है बेसिकली Manual transmission में, दूसरे गियर्स लगे हुए हैं, गियर आप शिफ्ट करते हैं। लोअर अगर गियर है, फर्स्ट गियर आप जब भी देखेंगे बहुत ज़्यादा आरपीएम पर आपको गाड़ी को लेकर जाना पड़ता है अगर आप स्पीड चाह रहे हैं। मान के चलिए आप इनिशियली जब गाड़ी को उठा रहे हैं, गाड़ी को शुरू कर रहे हैं, मूव करना चाह रहे हैं, तब क्या होता है, आपने एक्सेलरेट किया, क्लच पेडल दबाया, फर्स्ट गियर लगाया और जैसे आप छोड़ेंगे तो बहुत ज़्यादा एक्सेलरेशन पर उतनी स्पीड आपको मिलती है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि वहाँ पर आपको मिलता है मैक्सिमम टॉर्क गाड़ी का, जो कि गाड़ी को, क्योंकि वो स्टीडी मोमेंट अभी मोमेंट नहीं कर रही है, खड़ी हुई है, उसको हिलाने के लिए बहुत ज़्यादा पावर लगती है। कोई भी चीज़ आप सिंपल देख लीजिए, जिस भी चीज़ को पड़ी हुई चीज़ है उसे थोड़ा सा धक्का लगाना है, रोल करवाना है, तो उसको पहले थोड़ा सा ज़्यादा पावर लगता है। वही चीज़ फर्स्ट गियर करता है। अब जब आप हायर स्पीड पर जाना चाह रहे हैं तो वहाँ पर उतने टॉर्क की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर आपको चाहिए रोटेशन ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो इसीलिए गियर सिस्टम बनाया जाता है कि पहले थोड़ा बड़ा गियर दे दिया जिस जो कम आरपीएम पर ज़्यादा टॉर्क प्रोवाइड कर रहा है, बाद में छोटा। तो ये हो गया Manual transmission, जिसमें आपको खुद सब कुछ करना है, क्लच दबाना है, गियर अलग अलग लगाने हैं, थर्ड गियर पे गाड़ी आपने बढ़ा दी तो गियर ख़राब हो सकते हैं, ये भी चीज़ होती है। अब वहीं इन सब चीज़ों से जहाँ पर आपको एक Automatic transmission मिल जाता है कि क्लच भी नहीं है, एक्चुअली क्लच सभी गाड़ी में होता है, क्लच पेडल नहीं होता है, आपको क्लच पेडल यूज़ नहीं करना होता है, आपको सिर्फ गियर शिफ्ट करने हैं। IMT transmission भी एक चीज़ होती है, मैं सब चीज़ों के बारे में बताऊंगा। तो यही चीज़ है कि गाड़ी ऑटोमेटिकली खुद गियर चेंज कर लेगी, आपको कुछ भी नहीं करना, आपको सिर्फ एक्सेलरेट करना है, ब्रेक दबाना है, एक्सेलरेट करना, ब्रेक दबाना, और हाँ स्टीयरिंग भी संभालना है, स्टीयरिंग संभालना ज़रूरी होता है दोस्तों। सो ये काम है Automatic transmission का कि वो अपने आप सारे काम करता है। बेसिकली नाम भी उसका ऑटोमेटिक इसलिए रखा गया, ऐसा नहीं कि गियर्स ही नहीं है गाड़ी के अंदर, गियर्स हैं अलग अलग बदल रहे हैं, बट ऑटोमेटिक काम कर रही है गाड़ी, खुद काम कर रही है, उसके पता है कि भाई कितने आरपीएम पर कितनी पावर चाहिए होगी बंदे को, तो ये इस गियर पे रखना ज़रूरी है। इनिशियली स्टेज पर वो छोटा गियर आपको प्रोवाइड करेगा, मतलब फर्स्ट गियर प्रोवाइड करेगा, बड़े स्टेज पर आपको हायर गियर प्रोवाइड करेगा ताकि आप मैक्सिमम स्पीड तक जाएँ, टॉर्क की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो अब ऑटोमेटिक आते कौन कौन से हैं, आप जाएंगे ना दोस्तों मार्केट में तो हर एक गाड़ी का आपको अलग transmission देखने मिलेगा। टाटा में चले जाइए Automatic transmission है, Hyundai में चले जाइए भाई उनके पास IMT भी है, DCT भी है, मारुति के पास चले जाइए CVT transmission आपको मिल जाएगा, बलेनो में बोलते हैं CVT transmission मिल जाएगा। सो आप एक चीज़ यहाँ पर कॉमन आप पाएंगे कि जब आप हाई एंड कार्स में जाते हैं, 20 लाख 25 लाख खर्च करना चाहते हैं, तो या तो वहाँ पर आपको AMT मिलता है या तो आपको मिलता है DCT। क्या है टर्म्स, सबसे पहले शुरुआत करूंगा AMT जो सबसे पुराना है, इसको एक टॉर्क कन्वर्टर के थ्रू भी समझा जाता था पहले। क्या चीज़ है, एक ऑटोमेटेड चीज़ लगा दी गई है जो हमेशा डेटा लेते रहेगी आपकी कार का, स्पीड कितनी है, टॉर्क कितना चाहिए, कितनी स्पीड पर गाड़ी चल रही है उस हिसाब से, और गियर को अपने आप शिफ्ट करेगी। तो ये जब आपकी गाड़ी कम स्पीड पर है तो सेकंड गियर पर आपकी गाड़ी को रखेगी, थर्ड थर्ड गियर पर रखेगी जब आपकी थोड़ी बढ़ रही है, मैक्सिमम गियर प्रोवाइड करेगी जब आप एक्स, एक्स्ट्रा स्पीड चाह रहे हैं। सो ये Automatic transmission खुद ब खुद करेगा, आपको ज़्यादा नहीं है। लेकिन क्योंकि ये गाड़ी खुद चेंज करेगी तो थोड़ा सा इसे रीड करने में, इंसान के दिमाग जितना तेज किसी गाड़ी का दिमाग नहीं है दोस्तों, तो थोड़ा सा टाइम इसे लगता है चेंज करने में कि हाँ भाई अब गियर चेंज करना है, बंदा जो है स्पीड पकड़ना चाह रहा है, तो इसमें थोड़ा सा जो लैग होता है ऑटोमेटिक में, AMT में, Automatic transmission इसे कहते हैं, इसमें थोड़ा सा लैग फील होता है। अब इस चीज़ को ओवरकम करने के लिए क्या किया गया कि यार गियर शिफ्ट करने के लिए टाइम लग रहा है, क्योंकि क्लच भी दबता है, फिर गियर शिफ्ट होता है, फिर क्लच डिसएंगेज होता है, तो ऐसी कोई युक्ति निकाली जाए जिससे क्लच का जो दबने और हटने का टाइम है वो थोड़ा कम किया जाए। तो इसके लिए दोस्तों एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी सबसे महंगी भी आती है, वह DCT बनाएगी। क्या किया गया देखिए, कितना बड़ा इन्होंने एक काम किया है।
दो क्लच लगा दिए गाड़ी में। अब दो क्लच लगाए, वन थ्री सेवन के लिए एक क्लच और two four five, two four six के लिए, समझे, वन थ्री फाइव सेवन के लिए, टू फोर सिक्स के लिए। तो इवन और ऑड के हिसाब से अलग अलग क्लच लगा दिए। अब जब आप फर्स्ट से सेकंड पर जाते हैं तो एक दूसरा क्लच काम करता है, सेकंड से थर्ड पर तो दूसरा दूसरा क्लच काम करता है, मतलब एक अकेले क्लच पर उतना काम नहीं है। तो ये ना फास्ट शिफ्टिंग होती है जिसकी वजह से वो लैग समझ नहीं आता और आपको गाड़ी में मज़ा ज़्यादा आता है। तो ये DCT transmission आप कह सकते हैं, AMT का एडवांस्ड वर्जन कह सकते हैं कि भाई हाँ उसमें सिंगल क्लच था और टॉर्क कन्वर्टर के थ्रू ये काम हो रहा था। अभी यहाँ पर दो क्लच लगा दिए कि DCT बना दी। फिर एक दिमाग में ये भी आती भाई फिर जो हुंडई IMT देती है वो क्या चीज़ है? हाँ, IMT मतलब दोस्तों इसका पूरा पूरा नाम है Intelligent Manual Transmission. ये बेसिकली है Manual transmission, बस आपको क्लच पेडल नहीं देते हैं। बोलते हैं यार क्लच तो हम खुद यूज़ कर लेंगे, गाड़ी खुद यूज़ कर लेगी, आप गियर बदल लीजिए। तो आपके पास एक गियर नॉब होता है, उसको आप एक दो तीन चार पाँच छः जितना भी गियर उन्होंने दिया रिवर्स, वो आप खुद लगाइए। आमतौर पर ऑटोमेटिक लेते हैं तो आप ड्राइविंग मोड पर डालकर गाड़ी चलाते हैं, DCT ले लीजिए, AMT, लेकिन IMT में आप गियर चेंज करते होते हैं बट आपको क्लच नहीं दबाना है। और मेन थिंग दोस्तों, जब भी आप गाड़ी चला रहे हैं या फिर सीख रहे हैं तो आपको ये चीज़ पता है कि क्लच ही सबसे मुश्किल चीज़ होती है। क्लच कब छोड़ना है, कितना छोड़ना है, वो टेंशन वाली चीज़ होती है। तो IMT इस चीज़ को हटा देता है, आपको थोड़ा सा अच्छा आ, काम मिल जाता है। फिर आप कहेंगे सर आपने तो बोला था CVT भी एक चीज़ है। अरे यार CVT जो है ना ये एकदम सभी चीज़ों से अलग है। उसमें क्या है, गियर बॉक्स ही नहीं दिया इन लोगों ने। गियर बॉक्स की जगह पर इन्होंने क्या किया है, पुली लगा दी है। आमतौर पर आपको अगर इसकी ड्राइविंग कैसी है जाननी है तो किसी भी स्कूटी को उठाकर चलाकर देख लीजिए। बेल्ट ड्राइव होता है, दो पुलिस कनेक्टेड होती है, और क्या होता है कि उसमें उसको नाम पूरा पहले जान लीजिए, Continuously variable transmission. अब यहाँ पर गियर रेशो नहीं है, जैसे हम Manual transmission देखते हैं पांच गियर दिए हैं एक रिवर्स है। AMT में भी आपको गियर बताया जाएगा, छः गियर है एक रिवर्स है। DCT में गियर बताए जाएंगे, सात गियर है गाड़ी के अंदर, पांच गियर है IMT में भी। बट CVT में गियर नहीं बताया जा सकता क्योंकि ये वेरिएबल transmission है। इसे IVT भी कहते हैं, IVT भी कहते हैं, इनफाइनाइट वेरिएबल transmission. बहुत सारे गियर्स है, दो पुली है और लगातार चेंज होते रहता है वो काम। तो CVT एक अलग transmission है, बट थोड़ा सा लैगी है। आप कभी कभी एकदम स्पीड पे एक्सेलरेट करते हैं बट गाड़ी उतने जल्दी गेन नहीं कर पाती स्पीड को, क्योंकि टाइम लगता है उस चीज़ में। इसीलिए आप देखते हैं कि आमतौर पर स्कूटीज़ में ये चीज़ यूज़ की जाती है या फिर यूज़ की जाती है लो एंड कार्स में। बलेनो में दी गई है क्योंकि आप वहाँ पर क्या चाहते हैं, एक कंफर्ट चाह रहे हैं, वो गाड़ी कंफर्ट के लिए बनाई गई है, आपको किसी से रेसिंग नहीं करनी है। तो अब बात आती है लेनी कौन सी है दोस्तों। तो आपकी नीड के हिसाब से देखिए, अगर आप एक एसयूवी लेना चाह रहे हैं ना, जिसमें आप ऑफ रोडिंग करना चाहते हैं, तो AMT या DCT वहाँ पर थोड़ा बेटर हो जाता है। अगर आप चाहते हैं, आप सिर्फ क्लच से प्रॉब्लम है आपको, तो फिर आप IMT ले लीजिए, सस्ता, ज़्यादा इतना महंगा नहीं होगा, पैसे भी बचा लेगा और IMT में क्लच नहीं रहेगा, बढ़िया आप गियर शिफ्ट कर लीजिए। सो ये एक एडिशनल चीज़ हो गई। CVT कब लेना है? CVT तब लीजिए यार जब आपको परफॉर्मेंस से उतना मतलब नहीं है गाड़ी की, मीन्स आप ऑफ रोडिंग नहीं करना चाहते हैं, हाई स्पीड पे आपको लैग से कोई फर्क नहीं पड़ता। लैग एक्चुअली होता पॉइंट सेकेंड्स का है, point one, point two seconds का, बट जो ड्राइविंग एंथुसियास्ट है उनको थोड़ा सा पता चल जाता है। आमतौर पर आप गाड़ी चला रहे हैं, फैमिली के लिए गाड़ी ले रहे हैं, तो आपको पता भी नहीं चलने वाला और बढ़िया से एक transmission आपको मिल जाएगा। सो ये है दोस्तों टोटल transmission, जिसमें हमने बताया कि और ऑटोमेटिक किस प्रकार के हैं और Manual किस प्रकार का है। Manual में पूरा का पूरा टेंशन आपके सर पे है, ऑटोमेटिक में पूरा टेंशन गाड़ी के सर पे, वो खुद करते बैठे, आपको सिर्फ चलानी है। फिर भी जो लोग गाड़ी चलाते हैं उन्हें पता है कि यार मज़ा तो Manual transmission में आता है। I hope दोस्तों वीडियो ज़रूर पसंद आएगा, पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बने रहिए इसी तरह से। धन्यवाद।